हलो एब्रीवान वेलकम तुमाइ यूट्यूब चानल बिइंग बैस्ट टीचर इस लास में हम करेंगे पेड़ागोजी ओफ मैथमाटिक्स का टॉपिक कि मैथमाटिक्स का क्या रिलेशन होता है बाकी सबजिक्ट के साथ अगर आप इस पर्टिकुलर सबजिक के नोट्स लेना चाते हैं या क्लासेज लेना चाते हैं तो आप उसके लिए कॉंटाक्ट कर सकते हैं इस दिये हुए नंबर पे जो किस तरीके से आप नोट्स बाइ कोरियर आप ओर कर सकते हैं तो चलिए शुरू करते हैं तो देखे रिलेशन्शिप की मैं यहाँ पर बात करू कि मैथमाटिक्स का कैसे अधर सबजिक्ट से भी लेना देना है कोई रिश्ता है ठीक है basically यही है हमारी heading तो सबसे पहले एक-एक सब्जेक्ट से देखेंगे हम like social science के साथ कैसा है geography के साथ economics के साथ and so on सबसे पहले देखते है mathematics का क्या संबंद है social science के साथ ठीक है कौन से subject के साथ social science के साथ in social science study material has been taken mainly from four subjects social science के अंदर कौन से चार subjects आते है history, geography, civics और economics ठीक है for each subject mathematics as basic knowledge is necessary कैसे basic knowledge is necessary है देखिया अगर आप history में देखोगे आपको बताया जाता है कौन से year में कौन सी घटना हुई ठीक है तो उसके लिए years में use होता है ठीक है और भी होते हैं मैं एक-एक examples अभी का दूँगी history में years के लिए use हो गया backdate के years geography में बात करें तो देखिये geography में आप for example weather पढ़ते हो तो weather के अंदर weather charts होते हैं maps होते हैं बहुत सारे तो उनके लिए भी आपको geography में mathematics किया usage होता है then यहाँ पर economics में कैसे देखिये eco में तो mathematics का बहुत बढ़ा योगतान है वो कैसे है कि economics के अंदर यहाँ पर आपको कुछ भी calculations करनी होती है for example यहाँ पर mean mode median है ठीक है वो आप निकालते हो कि let's suppose sustainable development का कैसा रहा है graph तो वो सब के लिए भी mathematics की जरुरत पढ़ती है civics में बात करें तो देखिये civics में basic chapter आप ले लीजे voting का कि किसको कितने वोट मिले कितने नहीं मिले कौन सी पार्टी सत्ता में आई कितने वोटों के साथ आई तो उसमें भी आपका civics में भी use हो गया mathematics तो mathematics history में भी है geography में भी eco में भी civics में भी ठीक है नेक्स्ट है यहां पर mathematics and geography geography का मैंने आपको बताया यहां पर ठीक है geography के अंदर कैसे कुछ examples देखें यहां पर है comparative study of rivers, heights of mountains, minerals, vegetation, population and other things तो इन सब के लिए भी यहां पर mathematics की जरत पड़ती है economics के लिए कैसे, जैसे कि import export, क्योंसी country की currency कैसी है कैसा national development रहा, saving schemes कैसी है इन सब के लिए भी जरत पड़ी किस की, economics में mathematics की, right इसके बाद physics में बात करें, देखें, physics में तो बहुत ही important role है physics में mathematics ना हो, ऐसा होगी नहीं सकता है physics के अंदर बहुत सारी calculations करनी पड़ती है, जिसके लिए mathematics को use किया जाता है और यहां पर देखिए, आप यह कह सकते हैं, कि physics is somewhere not possible without mathematics ऐसे बहुत सारे laws हैं, calculations हैं, जिसके लिए mathematics ही जरुरत पड़ती है example अगर आप यहां पर mention करना चाते हैं, तो speed equals to distance upon time यह वाला आप formula देख लीजे, इसमें आप put on तभी करेंगे, आप speed को calculate तभी कर सकते हैं, जब आप mathematics का application करेंगे next है mathematics and chemistry, अब देखिए, यहां पर chemistry के अंदर होते हैं, बहुत सारे chemical combinations, ठीक है बहुत सारी equations और उन equations जो होती हैं, वो किस पे based हैं, यह chemical combinations किस पे based हैं, यह based होते हैं mathematics की calculation पे, so chemistry में भी mathematics का एक बहुत बड़ा योगतान है और इन दोनों के बीच भी relationship है next is mathematics and botany, zoology, अब देखिए, यहां पे अगर zoology आपको नहीं पता है क्या होता है तो मैं बता देती हैं आपको, basically यहां पे study होती है, botany की, vegetables की, heredity की, process of reproduction, balance diet और इन सब चीज़ें की, तो यहां पे देखिए, अब इनके लिए भी जरुद पढ़ती है mathematics की, ठीक है कि balance diet में अगर आप देखेंगे कि कितना proportion में कौन सी चीज लेनी चाहिए ठीक है, for example, carbohydrates एक particular चीज में कितने हैं, कितने नहीं है for example, अगर आप एक tetrapak में juice लेते हैं, तो आप उसमें देखेंगे, इसमें क्या-क्या चीज़ें कौन सी quantity में है तो वो आपको कैसे पता चलता है proportion, आपको पता चलता है mathematics की help से, right so mathematics का application, botany, zoology में भी है, right तो इन दोनों के बीच भी है relationship next है याप ए mathematics and science of medicine अब यहाँ पे भी देखें किस तरीके से इन दोनों के बीच संबंध है, relationship है science of medicine is fully dependent on mathematics completely it is dependent on mathematics to know the temperature of a person चाहे आपको किसी का temperature देखना है और यह तो COVID के टाइम में हमने बहुत जादा इस चीज़ को देखा है temperature जो आप चाहे आप आज के टाइम में mall विजट करें किसी market में आप जा रहे हैं किसी office में जा रहे हैं school, college जा रहे हैं तो हर जगा आपका temperature गेट पे चेक होता है to know the blood pressure अगर आपको जानना है कि blood pressure कितना high है, कितना low है उसके लिए भी ज़रत पढ़ती है mathematics की, right so basically आप पे medicine का मतलब है in the sector of the medical, right इसके अलावा देखिए food के path वगारा और भी चीज़े आप ले लीज़े heartbeat हो गया, blood का level कितना है, hemoglobin level वगारा तो इसके लिए भी यह कैसे calculate होता है, यह calculate होता है mathematics की मदद से, right so a very like strong relationship between science of medicine and mathematics next and last यहाँ पे है mathematics and engineering देखिए इसमें भी बहुत गहरा संबंध है as oxygen is essential for all living things, जैसे की हमारे लिए oxygen बहुत ज़रूरी है animals के लिए humans के लिए, plants के लिए उसी प्रकार से यहाँ पे mathematics के भी हम बोल सकते हैं, engineering की oxygen है engineering को हम इसकी परिकल्पना भी नहीं कर सकते हैं, इसको imagine भी नहीं कर सकते हैं, without mathematics इतना यहाँ पे इसका role है, important role आप बोल सकते हैं, engineering की roots ही mathematics है right, it is the base of all engineering, चाहिए आप civil engineering लो, electrical लो, या और कोई engineering लो, बोहत important role हर एक engineering में mathematics का है, तो यह यहाँ पे रहा relation of mathematics with other school subjects और इसी तरीके से आपको यहाँ पे answer attend करना है जादा से जादा subjects के साथ relationship बताएं, सबके बारे में थोड़ा थोड़ा part cover करने की कोशश करें, तो that's it for this video, यह video अगर आपको पसंद आई हूँ, तो like, share और comment जरूर करें, साथ में अगर आप notes लेना जाते हैं इस subject के English medium या Hindi medium में तो आप इस दे हुए number पे contact कर सकते हैं, इसका direct link WhatsApp का आपको description box में मिल जाएगा, जिसने आपको कोई number से वगरा कुछ नहीं करना है directly link पे दबाईए और आप हमें message कर सकते हैं तो मिलते हैं अगली वीडियो में और अगर आप channel पे नहीं हैं तो channel को subscribe जरूर करें Thank you so प्रूर किस दो लर टाप्स स्व coffee से कच घृ熟 मिल वीड wiary जकानल को दो इन पहले हम कानल की से अंगचोस लागज है से फ्रूर किस तो वीडि़born